ओके गाइस, SEO से रिलेटेड, ब्लॉगिंग से रिलेटेड, गूगल एडसेंस पूरा से रिलेटेड है, मैं आपके लिए इन्फॉर्मेशन लेके आता रहता हूँ, स्टेप बाय स्टेप गाइड करता रहता हूँ और एक मैं hundred percent successful blog create करवाने में आपकी हेल्प करता हूँ, क्योंकि काफ़ी लोगों को डाउट रहता है कि सक्सेस नहीं मिलती, ब्लॉगिंग की जर्नी में सक्सेस नहीं मिलती, क्या मिस्टेक करते हैं, वह मिस्टेक आपको स्टेप बाय स्टेप वीडियो में लेके आता रहता हूँ। इसीलिए जो रेड कलर की सब्सक्राइब बटन उसे दबाएं, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे मेरी लेटेस्ट वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगी। ओके गाइस, करते हैं वीडियो स्टार्ट। गूगल पे रैंक करने के लिए आपको क्या स्टेप फॉलो करना चाहिए। फर्स्ट स्टेप है कि आपको माइक्रोनिश कीवर्ड फाइंड करना चाहिए। माइक्रोनिश फाइंड करने के बाद आपको उससे रिलेटेड डोमेन नेम को रजिस्टर करना चाहिए। अब डोमेन नेम किस टाइप के डोमेन एक्सटेंशन को परचेस करना चाहिए, काफ़ी लोगों के माइंड में डाउट रहता है कि dot X Y Z, dot online, any type से जो भी एक्सटेंशन रहते हैं उसको परचेस करना चाहिए या टॉप लेवल डोमेन नेम को परचेस करना चाहिए। मैं आपको बताते रहा हूँ, अगर आपको बिगनर हैं, आपको गूगल पे रैंक होना है तो आपको टॉप लेवल डोमेन नेम को रजिस्टर करना चाहिए। टॉप लेवल डोमेन नेम क्या क्या होते हैं, जैसे डॉट कॉम हो गया, डॉट इन हो गया, डॉट नेट हो गया, डॉट ओ आर जी हो गया, ये टॉप लेवल डोमेन नेम रहते हैं। इसके थ्रू आप गूगल पे रैंक हो सकते हो। ओके गाइस, ये हो गया फर्स्ट स्टेप। मैं आपको सेकंड स्टेप बताता हूँ। सेकेंड स्टेप में क्या करना है, आपको जो कीवर्ड माइक्रोनिश कीवर्ड को फाइंड किया उससे रिलेटेड आपको सब पोस्ट, पोस्ट क्रिएट करना है। अब पोस्ट आपको जो भी कीवर्ड टारगेट करना है उसमें मिनिमम मिनिमम वन लाख से लेके फिफ्टी थाउजेंड का आपका सर्च वॉल्यूम होना चाहिए, कंपटीशन कम होना चाहिए और गूगल से सर्च होना चाहिए। ऐसे कीवर्ड पे आपको पोस्ट क्रिएट करनी है, सर्चेस कीवर्ड पे पोस्ट क्रिएट करनी है। अब बोलते हैं सर्चेस कीवर्ड क्या होते हैं, जो गूगल पे सर्च होते हैं, जो भी गूगल पे जो भी कीवर्ड डालते हैं या जो भी की टॉपिक डालते हैं वो सर्चेस कीवर्ड में आते हैं। जो भी सर्चेस कीवर्ड पे आप अपना ब्लॉग को क्रिएट करोगे या पोस्ट क्रिएट करोगे तो आपका ब्लॉग है जो रैंक करेगा। ओके गाइस, आपको सर्चेस कीवर्ड पे पोस्ट क्रिएट करना है। आपको पोस्ट क्रिएट करने के बाद उसमें SEO कैसे करना है वो भी मैं आपको प्रैक्टिकली बताया कि आपको अपनी पोस्ट पर S C S E O कैसे अप्लाई करना है, उसकी वीडियो आई बटन पे दे दूँगा, आप वहां जाके आसानी से देख सकते हैं। ये हो गया आपका सेकेंड स्टेप। ओके गाइस, आपको अब आता है थर्ड स्टेप। थर्ड स्टेप में क्या करना है कि आपको पहले टेन पोस्ट कंप्लीट करना है। टेन पोस्ट कंप्लीट करने के बाद google search console में सबमिट करना है। google search console में सबमिट करने के बाद आपको क्या साइट मैप जनरेट करके सबमिट करना है। इससे जब आप टेन पोस्ट कंप्लीट करके गूगल पे सबमिट करोगे तो इसका इसका बेनिफिट क्या होता है कि आपका क्रॉलर जब आपके ब्लॉग पर आता है तो आपके जितने भी यूआरएल रहते हैं वो फास्टली इंडेक्स हो जाते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती। जैसे हो गई वार्निंग की, एरर की या कवरेज का प्रॉब्लम आता है तो वो प्रॉब्लम नहीं आएगा। ये मेरी प्रैक्टिकली स्ट्रेटजी मैं आपको बता रहा हूँ कि यह स्टेप फॉलो करोगे तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। इससे क्या होता है, जब आप google search console के जहाँ साथ पर डे इंडेक्स नहीं करते तो उससे क्या बेनिफिट होता है कि आपका ब्लॉग है जो इम्प्रेशन आने लगता है। मैं अभी आपको प्रैक्टिकली बताता हूँ। अगर आपकी एक website रैंक कर रही है तो अब मैं आपको प्रैक्टिकली करना है तो आप आपका ब्लॉग है जो रैंक कर रहा है, गूगल पे रैंक कर रहा है, अगर आप उसमें उस ब्लॉग पर एक पोस्ट क्रिएट करोगे, पोस्ट क्रिएट करने के बाद उसको google search console में इंडेक्स करोगे, इंडेक्स करोगे वो इंडेक्स तो हो जाएगा, बट क्या करेगा, कुछ इम्प्रेशन एंड डाउन हो जाएगा आपका, क्लिक डाउन हो जाएंगे। यह इफेक्ट पड़ रहा है अभी प्रेजेंट मैंने अपने ब्लॉग पर ट्राई किया एंड प्रैक्टिकली करके मैंने आप दिखाऊंगा। ओके गाइस, मैं थंबनेल में जो मेरा आपको ग्राफ दिख रहा है उसमें मैंने जिस दिन मैंने अपना पोस्ट को इंडेक्स कराया उसका डाउन दिख रहा है ग्राफ, आप चेक कर सकते हो। जिस दिन मैंने इंडेक्स नहीं कराया उसका ग्राफ में चेक कर सकते हो कि कैसे इंक्रीज़ हुआ, डिक्रीज़ हुआ, क्या प्रॉब्लम थी, यह स्टेप फॉलो करके आप कर सकते हो। ओके गाइस, ये हो गया third step. And fourth step आता है कि आपको गूगल पे रैंक करने के लिए, आपको गूगल पे रैंक करने के लिए एक ही फंडा है। अभी तो 2021 में एक ही फंडा है, 2021 में या लाइफ टाइम के लिए एक ही फंडा अपनाओ। अगर ब्लॉगिंग की जर्नी में आपको सक्सेस होना है तो आप एक ही डोमेन नेम के पीछे नहीं भागो, क्योंकि क्या होता है काफ़ी बिगनर लोग आते हैं, डोमेन नेम परचेस करते हैं, उसी में पोस्ट डालते रहते हैं डालते रहते हैं, बट रैंक हो जाता है, बट उतना ज़्यादा आपको बेनिफिट नहीं होता। अगर आपने एक कीवर्ड फाइंड किया, माइक्रोनिश कीवर्ड फाइंड किया, उसमें क्या करें आप एंड हंड्रेड पोस्ट कंप्लीट करें। वन मंथ में आपको हंड्रेड पोस्ट कंप्लीट करना है, टारगेट बनाएं। हंड्रेड पोस्ट कंप्लीट करने के बाद गूगल पे सर सबमिट करने के बाद आपको उसको कुछ भी नहीं करना। आप नेक्स्ट है कीवर्ड को फाइंड करें, माइक्रोनिश कीवर्ड फाइंड करें, फिर उसमें ब्लॉक करें, फिर उसको छोड़ दें। फिर आपको क्या करना है, सभी में गूगल एडसेंस के लिए अप्लाई करना है। गूगल एडसेंस के लिए अप्लाई करके ऐड लगा के फिर छोड़ देना, उसको कुछ भी नहीं करना आपको। जब आपका यह आप छोड़ दोगे तो गूगल खुद देगा भाई ट्रैफिक। आपने तो गूगल के पास छोड़ दिया, गूगल एक प्लेटफॉर्म है, आप प्लेटफॉर्म में आपने छोड़ दिया, अब चलना चलाना उसका मर्जी है ना कि कब आपकी website को चलाना है, कैसे website को चलाना है। चलाना तो उसका काम है ना, आप तो चला नहीं सकते हो, क्योंकि गूगल सर्च है, सर्च इंजन पे जो भी एल्गोरिथम रहती है वो एल्गोरिथम आपकी website को मैनेज करती है कि आपकी website को टॉप कब टॉप पे ले जाना है, कब डाउन करना है, यह सब उसका एल्गोरिथम के थ्रू होता है रैंकिंग के लिए। ओके गाइस, ये हो गया फोर्थ स्टेप कि आपको अपने ब्लॉग को website बना के एंड uh, अगर आपको ट्रैक करना है तो आप गूगल एनालिटिक के थ्रू ट्रैक कर सकते हो अपनी website को कि कौन सा कीवर्ड रैंक हो रहा है, किस पोस्ट में मेरे को अभी और अपडेट करना चाहिए, कैसे अपडेट करना चाहिए, SEO SEO किस पोस्ट में और करना चाहिए जिससे मेरी एक पोस्ट है जो गूगल पे रैंक करेगी। आप गूगल एनालिटिक के थ्रू ट्रैक करोगे, आपको google search console के साथ कुछ भी नहीं करना, वहाँ जाना भी नहीं है, गूगल एनालिटिक यूज़ करना है। अब अब आप अपने ब्लॉग में गूगल एनालिटिक को कैसे लिंक करोगे उसकी वीडियो भी आई बटन पे दे दूंगा, आप वहाँ जाके आसानी से देख सकते हो। आपको बेस्ट परफॉर्मेंस ट्रैकर कहा जाए तो माना जाता है गूगल एनालिटिक। गूगल एनालिटिक के थ्रू आप अपने यूज़र को भी ट्रैक कर सकते हो, परफॉर्मेंस ट्रैक कर सकते हो, बाउंस रेट ट्रैक कर सकते हो कि कब मेरा यूज़र आया, कितने टाइम विजिट किया, कहाँ से यूज़र आया, सब कुछ आप कौन सा कीवर्ड रैंक किया, किस पोस्ट में मेरा जो कीवर्ड है सबसे ज़्यादा रैंक कर रहे हैं, ये आप सब कुछ गूगल एनालिटिक के थ्रू ट्रैक कर सकते हो। ये हो गया आपका फोर्थ पॉइंट। अब बात आती है कि आपको गूगल पे रैंक करने के लिए क्या-क्या आपके ब्लॉग में होना चाहिए और कैसा ब्लॉग होना चाहिए। काफ़ी लोग बताते हैं, यह मैं भी आपके सामने डिस्कस कर देता हूँ कि आपको यूनिक कंटेंट क्रिएट करना है एंड पेजेस, पेज की स्पीड है जो बिल्कुल 3.5 सेकेंड में आपका पेज रिलोड होना चाहिए, फास्टली ओपन होना चाहिए, जिससे आपका बाउंस रेट रहेगा वो भी कम हो जाएगा और आपका जो ब्लॉग है फास्टली ओपन होगा तो आपके ब्लॉग में यूज़र, यूज़र आपके ब्लॉग में रिटर्न विजिट करेगा। रिटर्न विजिट कौन-कौन यूज़र करता है उसको भी ट्रैक कर सकते हो आप गूगल एनालिटिक के लिए। तो आपको रिटर्न विजिटर चाहिए जिससे आपको बेनिफिट होगा। रिटर्न विजिटर आते हैं तो आपका ब्लॉग में इंप्रेशन और ट्रैफिक और गूगल पे रैंक करने के 100% चांसेस बढ़ जाते हैं। ये हो गया आपको unique, unique image, copyright free images use करना है and unique content and about us का पेजेस अच्छे से क्रिएट करना है क्योंकि उससे भी इफेक्ट पड़ता है अबाउट अस के पेजेस से एंड उसका इफेक्ट पड़ता है गूगल अप, गूगल एडसेंस अप्रूवल लेने में भी उसका इफेक्ट पड़ता है, इसीलिए आपको अबाउट अस का पेज अच्छे से क्रिएट करना है। ओके गाइस, यह स्टेप था। अब बात आती है कि आपको मेन पॉइंट आता है गूगल पे रैंक करने के लिए थीम, क्योंकि थीम में SEO कैसे करना है उसकी वीडियो भी आई बटन पे दे दूँगा, आप वहां जाके आसानी से देख सकते हो। उसमें मैंने आपको total and pro, pro blogger जो ट्रैक फॉलो करता है SEO अप्लाई करने से, लेकिन मैंने उसमें पूरा डिटेल में बताया, तो उस वीडियो को जाके ज़रूर वॉच करना, फिर आप लास्ट में इस वीडियो को देख सकते हो। अब बात आती है आपकी थीम पर। थीम में SEO कैसे करना है, या आपके पास थीम है या टेम्पलेट है, तो थीम है या टेम्पलेट में आपको SEO कैसे अप्लाई करना है एंड उसको कस्टम कैसे करना चाहिए एंड कस्टम करना है, प्रोफेशनल टाइप से डिज़ाइन करना है और वो रिस्पॉन्सिव होना चाहिए, मोबाइल पे, डेस्कटॉप पे, लैपटॉप पे एंड टैबलेट पे इजीली ओपन होना चाहिए। इसका भी बेनिफिट होता है। अगर आपका पेजेस, अगर आप ए एम पी थीम का यूज़ करते हो तो वो क्या होता है, फास्टली लोड होती है, उसमें आप रैंक करने के चांसेस इजी हो जाते हैं क्योंकि उसकी फास्ट स्टेप इस उसके पेजेस रहते हैं फास्ट रीलोड होते हैं, लोड होते हैं तो वह फास्टली ओपन होता है, उसकी पेज स्पीड है जो हाई होती है।
जिससे आप इजीली हंड्रेड परसेंट कहा जाए तो हंड्रेड परसेंट उसकी पेज स्पीड रहती है। ओके गाइस, यह स्टेप थे, यह स्ट्रेटजी मैंने आपको ट्रिक बताया होगा कि यह इन्फॉर्मेशन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आप ब्लॉगिंग की जर्नी स्टार्ट कर रहे हो। मैं तो आपसे एक ही रिकमेंड करूंगा, हर वीडियो में डिस्कस करता हूं, इस वीडियो में भी डिस्कस कर रहा हूं कि आपको टेन पोस्ट कंप्लीट करने के बाद सर्च कंसोल में सबमिट करना है, उसके बीच आप में बैकलिंक क्रिएट करना है। अगर आप बिगनर हैं तो आप सबसे मेन पॉइंट है बैकलिंक पर दो भाई, backlink is the most important, क्योंकि अभी प्रेजेंट में कंपटीशन इतना ज़्यादा हो गया है कि आपको गूगल ब्लॉगिंग की जर्नी में सक्सेस पाना है तो बैकलिंक क्रिएट करना पड़ेगा। अगर आप अभी से अपने बैकलिंक क्रिएट करोगे तो आपका डोमेन नेम की अथॉरिटी, पेज अथॉरिटी इंक्रीज होती है। और यह पार्ट है जो ऑफ पेज एसईओ का है, ऑफ पेज एसईओ आपका क्लियर हो जाएगा तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। और क्योंकि ऑन पेज एसईओ आपके हाथ पे रहता है कि आपको ऑन पेज एसईओ कैसे करना है, but off off page SEO रहता है जो गूगल एल्गोरिथम के थ्रू होता है, बैकलिंक के थ्रू होता है। जितना ज़्यादा आपका डोमेन नेम का रेफरेंस रहता है उसके थ्रू आपका ऑफ पेज एसईओ होता है। इसीलिए मैं आपसे बोल रहा हूँ कि आपको off page SEO backlink create करना है, मल्टीपल बैकलिंक क्रिएट करके अपना ब्लॉग को रेफरेंस देना है। आप अपने ब्लॉग पर बैकलिंक क्रिएट ना करने दें किसी को अभी, क्योंकि आपका ब्लॉग न्यू ब्लॉग है। जब आपका ब्लॉग की अथॉरिटी इंक्रीज़ हो जाएगी एंड ट्रैफिक आने लगेगा, उसके बाद आप अपने किसी फ्रेंड को भी आप बैकलिंक दे सकते हो। बैकलिंक इज़ द बहुत ज़्यादा मैटर करता है अभी गूगल पे रैंक करने के लिए, क्योंकि गूगल पे रैंक करने के लिए जो एल्गोरिथम है वो आपका रेफरेंस देखती है कि कितने डोमेन नेम से आपका ब्लॉग का रेफरेंस है। जितने ज़्यादा डोमेन नेम पे आपका रेफरेंस रहेगा आप गूगल पे रैंक कर सकते हो। ओके गाइस, वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। मैं आपको ब्लॉगिंग से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन लेके आता हूँ। अगर आपको ब्लॉगिंग से रिलेटेड वीडियो देखना पसंद है तो इसीलिए जो रेड कलर की सब्सक्राइब बटन है उसे दबाएं, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे मेरी लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन मिल जाएगी। और मेरे को मोटिवेट करने के लिए एक लाइक तो करके ही जाएं। जय हिंद, जय भारत।